जम्मू में आतंकियों के काराना हमले के बीच एक चमतकार भी हुआ है सुजवान कैम्प पर आतंकी हमले में घायल एक महिला ने एक बच्ची को जनम दिया जब महिला को अस्पताल पहुचाया गया तो उसकी आलत काफी गंभीर थी लेकिन अच्छी कबर यह है कि महिला और बच्ची दोनों खतर से बाहर है और सही सलामत है एक दिन की ये नन्नी बच्ची जवाब है उन दहशत गर्दों को जो आमन और चैन के दुश्मन है आखों को जबकाते हुई फूल सी मासूम जिसे लोग सुझवान परी कह रहे हैं वही सुझवान जो श्चानिवार को आर्मी कैम पर हुए आतंकी हमले के बाद धर्रा उठा था लेकिन जब सुझवान कैम में गोलियों के आवाज गूंज रही थी तो यहां के आर्मी हॉस्पिटल में गूंज रही थी इस मासूम के किलकारिया जिस सुझवान कैम में आतंकी जिन्दगी खत्म करने पर आमादा थे उसी इलाके में एक मासूम सी जिन्दगी दुनिया में कदम रख रही थी देशत के महौल के बीच अपनी आखे खोल गई थी शानिवार को सुन्जवान आर्मी कैम पर हुए आतंकी हमले में जो लोग खैल हुए उनमें ये महिला भी शामिल है लांस नायक नजीर की बीवी शाहदा जो 36 हपते की गर्वती थी गोली लगने के बाद शाहदा बुरी तरह घायल हो गई उसे फॉरान अस्पताल पहुचाया गया जहां उसने इस नन्नी बच्ची को जन्म दिया उस वक्त किसी को यह विश्वास नहीं हो पा रहा था कि यह अपने आपको बचा पाएंगी और यह सबसे बड़ी अजूबे की बात ही है कि यह खुद एक प्रेगनेंट थी 36 वीक की प्रेगनेंसी इनकी मेच्वर हो चुकी थी और किसी वक्त भी इनका डिलिवरी हो सकता था और जब यह इंजर्ड हुई तो बुरी हालत में इंजर्ड हालत में उनको एमेच के इस हॉस्पिटल में लाया गया और यहां पर इन्हों ने डॉक्टर्स की डॉक्टर्स ने जो करिश्मा कर दिखाया है उतकी सहारे एक स्वस्थ बच्चे को जर्म दिया है जब शाहदों का अस्पताल पहुचाया गया तो उसकी हाला देखकर डॉक्टर भी हरान थे चिनौती थी कि पहले शाहदा की जान बचाएं या फिर बच्चे की डिलिवरी करें लेगिन जब चाच में डॉक्टर्स को बच्ची के स्वस्थ होने का पता चला तो फैसला पहले डिलिवरी कराने का हुआ कई घंटों तक चले इलाज के बाद आखिरकार बच्ची ने इस दुनिया में अपकी आखे खुल आतंकी हमले की मायूसी के बीच इस कोमल से बच्ची का चेहरा देखकर हर किसी का चेहरा खेल उठा बच्ची का वजन धाई किलो है और वो वो विलकुल स्वस्थ है डॉक्टर्स नहीं इस फूल से बच्ची को सुन्जवान परी का नाम दिया है अपने इस से पहले भी बहुत सारे बच्चे गोद में उठाए होंगे लेकिन ये बच्चा स्पेशल है ये बच्चा स्पेशल है क्योंकि जिस हालात में हमने मा को रिसीव किया था हमें डर था कि कहीं कोई इंटर्ना इंजूरी ना हो लेकिन हमारे डॉक्टर्स ने एमर्जिंसी डिपार्ट में सारा स्कैनिंग करके ये पता चल गया कि अटलीस बच्चा स्वस्थ हालत में है जब जम्मो कश्मीर की सियम को शाहदा के बारे में पता चला तो वो भी अस्पताल पहुची सियम ने ना सिर्फ बच्ची को देखा बलकि शाहदा का होसला भी बढ़ाया जिसने आतंकियों की गोली के बावजूद हिम्मत नहीं हारी शाहदा और उसके बच्ची सुन्जवान परी यकीनन नातंकियों के मुह पर करार तमाचा है जो इंसानियत के कातिल बन कर जिन्दगी खत्म करने पर उतारू थी लेकिन मौक की कायर सोच के आगे जिन्दगी की जिद भारी पड़े रमन सेनी, इंडिया टीवी, जम्मू